की आयो भाभेणो याद करतो है मुके मन्च परभी राजमान गुजरात राज़े के मुके मंतरी सिमान पीजय रुपानी जी मंतरी परिशत के मेरे साथ ही स्री नितीन गड़करी जी पौन राधा कृष्टन जी मन्शुक मांडविया जी राज्य के उपमुक्य मंतरी शी नितीन भाई पतेल कंडला पोर्टरस के ट्रस्टी शी आर्शी फर्दू शी मावजी भाई सुरचिया शी भारत राज़गोर भारत सरकार में हमारे साथी सचीव सिमान राजीव कुमार भाई रवी और उपस्तित भाई और वहनों कंडला एक प्रकार से लगू भारत है मिनी इंडिया है और आज एरपोर्ट से कंडला पोर्ट तक आने के रास्ते भर आप सब ने जिस प्रकार से स्वागत सम्मान किया एक प्रकार से आपने सडक के दोनों किनारों पर आबेहू भारत खड़ा कर दिया था मैं आपके इस प्यार के लिए इस स्वागत सम्मान के लिए आपका बहुत बहुत आभारी हो ये शब्दों में कहने की जरूरत नहीं है कि कच्छ के साथ एक मुख्यमंत्री के कारकाल के दर्म्यान मेरा लगाओ कैसा था बार बार आपके बीच आना होता था कच्छ की धर्ती में एक ताकत है दो सो साल पहले भी अगर कोई कच्छी दुनिया के किसी छोर पे गया होगा परिवार चोथी पांच भी पीड़ी होगी लेकिन अगर बिमार हो जाए तो उसका मन करता है कच्छ चले जाए तब यह ठीक हो जाएगी हम कच्छ के लोग पानीदार तो है पर बिना पानी जिद्धी की गुजारते रहे पानी का महत्मे क्या होता है यह कच्छ के लोग भली भाती समत्ते हैं बिराड, समंदर, मरुभुमी, पहाड, गवरोपुर्ण इतिहास पांच हजार साल पुरानी मानव संस्कृती के सबूत कच्छ के पास क्या कुछ नहीं है नरसे भितुस्तान को दुनिया को देने की ताकत इस धर्ती में है और दुनिया को मैगनेट की तरह आकरशित करने का सामर्त इस धर्ती में है अभी नितिन जी बता रहे थे कि आज जो वैश्विक अर्थवास भवस्था का रूप है विश्व व्यापार का महात्मे जिस प्रकार से बढ़ रहा है उस कॉम्पिटिशन में अगर भारत को हमें आगे भढ़ाना है इस वैश्विक अर्थववस्था का लाब उठाना है विश्व व्यापार में भारत ने अपनी जगा पक्की करनी है तो भारत के पास उत्तम से उत्तम व्यवस्था वाले बंदरों का होना बहुत जरूरी है यह कंडला पॉर्ट और आज जो चीजें वहां निर्माण हो रही है एक प्रकार से कोई सोच सकता है क्या कि इतने कम समय में आज कंडला पॉर्ट पूरे एशिया में प्रमूख बंदरों में उसने अपनी जगा वाना ली है पिछले एक दो साल में चाहे लिक्वीड कार्गो हो चाहे ड्राइ कार्गो हो पॉर्ट सेक्टर में काम करने वाले हर कोई समतने हैं कि इसका जो ग्रोथ है वो पॉर्ट सेक्टर के अर्थनीती को जानने वाले लोगों के लिए बड़ा ही सर्प्राइज कर रहा है यह achievement किया है और धीरे धीरे पॉर्ट पर काम करने वाले लोगों को भी लगने लगा है यूनियन चलते हैं चलते रहेंगे लेकिन मिल जुल करके अगर हम इस पॉर्ट की ताकत को बढ़ाते हैं एक ताकत है इनफस दक्तर की दूसरी ताकत है एफिशन्सी की ट्रांस्परंसी की और उससे इतना बड़ा प्रणाम देश को मिल सकता है जिसकी हम कलपना नहीं कर सकते हैं अब नितीन जी पता रहे हैं ते इरान के साथ चोबर पॉर्ट उसका एक निर्ड़ा हम लोगों ने किया उस पॉर्ट का सीधा समन कंडला के पॉर्ट के साथ आने वाला है चाबाहर पॉर्ट और कंडला पॉर्ट इन दोनों का जुड़ना इसका मतलब यह होता है कि विश्व व्यापार में अंगत की तरह कंडला अपना पैर जमाएगा इतना बड़ा परिवर्ट ना आने वाला है आज कंडला पॉर्ट को मेकनाइज करने की दिशा में कुछ कदम उठाये जा रहे हैं केपसिटी बिलिंग के लिए 14 और 16 बर्थ के विस्तार और विकास के लिए योजना बन रही है और बदलते हुए यूग में पॉर्ट सीटी का कंसेप्ट डेवलप्मेंट का एक इकनोमिकल एक्टिविटी का एक विवस्ता वो दिशा में भी योजना बन रही है ट्रांस्पर्टेशन को बन मिले और इसलिए उस प्रकार के मार्क की रचना जो ट्रांफिक को स्मूत करे हिंदुस्तान के कौने कौने में हमारा सामान तेजी से पहुँचे जिस प्रकार से समुंदर में टर्न एराउंड टाइम कोई जहां जाए खाली हो या भरे और कितने दिन में आगे चला जाए इसमें जितना समय कम लगता है उतनी एफिसेंसी की गणना बैश्विक स्तर पे होती है आज भारत में उस टन एराउंड टाइम को कम करने के लिए हमारे नितीन जी के नेत्रुत में अनेक इनिशेटिव लिए गए है इस टन एराउंड टाइम को कम करने में एक बबस्ता होती है पॉर्ट से बाहर निकलने के बाद अपरके सारे ट्रक्स कितनी तेजी से आगे बढ़ जाते हैं अगर आगे बाटल लेख होगा तो टन एराउंड टाइम के लिए पॉर्ट में कितनी ही टेक्नलोजी हम लाएं रुकावट बनी रहेगी और इसलिए आपने देखा होगा कि आज कंडला पूरे गुजरात के हिसाब से देखें तो भी एक कौने में एक छोटा सा नगर देश के हिसाब से तो ध्यान भी नहीं जाएं लेकिन आज कंडला में करीब करीब एक हजार करोड रुपियों के इन्वेस्टमेंट के प्रोजेक्ट आ रहे हैं एक हजार करोड एक कोई सामान रखम नहीं है हम कल्पना कर सकते हैं कि एक कितनी तेजी से आगे बढ़ेगा अभी वो बता रहे थे कि यह रोड का काम है हम दो साल में टार्गेट किया है मैं ते इंदितीन जी को बता रहा था हिंदुस्तान में रोड के सेक्टर में नितिन जी ने जो गती लाई है कई वर्षों तक हिंदुस्तान ने ये गती देखी नहीं है तो मैंने उनको कहा कि आपकी जो विशेस्ता है आपकी जो ख्षमता है उसका लाब गुजिरात को भी तो मिलना चाहिए तो नन मुझे कहां कि मुझे क्या कर रहा है मैंने का ये रोड बनाने का काम 24 मेने नहीं 18 महने में पूरा करके दिखाओ और मुझे विश्वाद है नितिन जी को इशारे इशारों में कह दे तो भी वो इस काम को पूरा कर देते हैं तो मुझे भी स्वाद है हो जाएगा आज यहाँ बाबा साब आमेड करके नाम से एक कन्वेंशन सेंटर भी बन रहा है विशाल भूभाग में बन रहा है यहाँ के लोगों की आवश्यक्ता के अनुसार बन रहा है लेकिन मैंने उसका जो प्लान देखा तो मुझे लगता है शायद रवी बड़े डरते डरते बनाया है उसको लगता है पता नहीं इतने पैसे कहां से आएंगे कैसे होगा तो मैंने नतीन जी को कहा है कि ऐसा छोटा मत करो उसे कुछ नए सिरे से सोचो उन्होंने कहा कि मुझे थोड़ा समय दीजिए मैं सोच करके बताता हूँ तो ये कन्वेंशन सेंटर भी क्योंकि जिस प्रकार से कच्छ का डेवलप्मेंट हुआ रहा है आज हिंदुस्तान में कोई एक डिस्टीक तेज गती से आगे बढ़ रहा है तो उस डिस्टीक का नाम कच्छ है और कोई कलपना कर सकता है 1988 में भेंकर साइकलोन ने हमको तमाह कर दिया था 2001 भूकम्पने आए हमें जमिन दोस्त कर दिया था लेकिन मिस्टी की ताकत देखिए यहां के लोगों की खुमारी देखिए आज कच्छ फिर से चल चल पड़ा और कंडला यह न सिर्फ हिंदुस्तान गुजरात की अर्थे बवस्ता का केंदर बिंदू बन सकता है याता यात की दुनिया में कंडला पोर्ट हिंदुस्तान की अर्थे बवस्ता में भी एक एहम भूमी का निभा सके इस परिस्थिती में काम कर सकता है और हम भी उस दिशा में इसको आगे बढ़ाना चाहते हैं भारत की सामूद्रिक व्यापार की विरासत हजारों साल पुरानी है लोथल में पांच जार साल पहले सामूद्रिक व्यापार का इतना बड़ा केंदर था उसके बगल में वलपी यूनिवरसिटी थी उस वलपी यूनिवरसिटी में असी से जाना देशों के बच्चे पड़ते थे और लोथल का जो पोड़ था बंदर था कहते हैं कि 84 देशों के जंडे वहां हमेशा दिखाई देते थे हजारों साल पहले इस देश में दर्याई जहाज बनाने का काम कच्च में हमारे पुर्वजों की विरासत रही हम दुनिया को जहाज देते थे यहां से यह ताकत थी हमारी इस सामर्थे को फिर से जिवित किया जा सकता है आज कनला पोर्ट पे इमारती लकड़ी बहुत बड़ी मात्रा में आती है और हमारे कच्ची लोग हिंदुस्तान के कौने में कौने में लकड़ी के वैपार में भी लगे हुए है यह इमारती लकड़ी का वैल्यू एडिशन कच्च की धर्ति पर हो सकता है दुनिया से लकड़ी आ जाएं उस पर आर्ट वर्ग हो मैनमेड कला उस पर लगें फिर दुनिया में वापिस जाएं घर बने, बिल्डिंग बने, मकान बने, मंदिर बने, पुजा घर बने दुनिया को बहुत बड़ी भेट सोगात यहां से डेवलप की जा सकती है नमक का वैपार, समुद्री मार से जितना जादा हम कर सके उतना खर्च कम आएगा तटिय जल परिवहन साड़े साथ हजार किलोमेटर समुद्री तट हो तो फिर हमें रोड और रेल से हमारा सामान क्यों ले जाना चाहिए क्यों न समुद्री तट से ही एक जहां से हिंदुस्तान में ही कलकत्ता सामान भेजना होगा तो यहीं से समंदर के मार से कलकत्ता क्यों न जाए पूरे हिंदुस्तान को चीर करके जाने की जरूत क्या है यह पूरा बढ़ला वबस्ता में परिवर्तन लाने की दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं जिसका लाब आने वाले दिनों में मिलने वाला है हमारे नितिन जी का एक ग्रीम है लोथल में भारत की जो महान ताकत है उसका विश्व को परिचे हो इस प्रकार का एक मुजियम कैसे बने विश्व व्यापार की द्रस्टी से मेरिटाइम उनिवर्सिटी का काम महत्वपून है और अभी मुख्यमंत्री जी पता रहे थे कौनों ने मेरिटाइम उनिवर्सिटी का अल्रेडी एसमली के अंदर बील भी पास कर लिया है मेरी उनको शुब कामनाए है हुमन डिसोर्ट डेवलेब्मेंट का ये काम वो ना सिर्फ गुजरात को समुद्री त्रटके लाब का होगा वो हिंदुस्तान के समुद्री व्यापार के लिए भी एक ताकत के रुप में उभरेगा ऐसा मेरा पुजा विश्वास है भायोबेनों 2022 भारत की आजाजी के 75 साल हो रहे है मैं आज जब कंदला की धर्ती पर आया हूँ कंदला के लोगों को कच के लोगों को गुजरात के लोगों को देश के लोगों को बार बार ये कहना चाहूँगा कि 2022 जब बनार्थ की आजादी के 75 साल हो रहे हैं हम देश के उन वीर सपुतों को याद करें उन महापुरुषों को याद करें जिन्नों ने आजादी के लिए अपनी जिंदगी खपा दी थी कई महापुरुत्य जवानी जेलों में खपा दी कई महापुर्त्य चार-चार पीडी परिवार की तबाह कर दी, यह देश आजाद हो इसके लिए, उस आजादी के 75 साल 2022 में हम कैसे मनाएंगे, एक नागरिक के नाते हम भी तो संक्रप करें, कि हमें आजादी के जंग में लड़ने का बोका नहीं मिला था, लेकिन भारत को दुनिया में सिर्मोर बढाने के इस विकास की आत्रा में शरीख होने का हमें सवभाग मिला है, हम भी कुछ सकारात्म करेंगे, हम कुछ न कुछ ऐसा करेंगे एक नागरिक के नाते, जो 2022 में देश को नई उचाई पर ले जाने में, मेरा योगदान माना जाए, मुझे संतोष हो, समस्ता हो तो वो भी करे, चेंबर है तो वो भी करे, नगरपाली का है वो भी करे, पंचा है तो वो भी करे, राज्य सरकार है तो वो भी करे, हर कोई हर कोई अपने आपको संकल्प बद्द करे, और अभी पांच साल हमारे पास है, पांच साल में कुछ करके दिखाएं और तब जाकर के 2022 को मनाए इस संकल्पे के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं जोते हमने सोचा है इस देश के गरीबों की जिन्दगी में बढ़लाव लाना है चाए गैस के चुलिय का कनेक्शन हो चाए गरीब की जोपनी में बिजली पहुँचाने का प्रयास हो 2022 तक हमारा सपना है हिंदुस्तान के गरीब से गरीब परिवार को भी रहने के लिए अपना खुद का घर हो और घर में बिजली भी हो घर में पानी भी हो घर में सौचालाई भी हो ऐसा घर उसको मिले ये बहुत बड़ा सपना लेकर के काम चला रहा है ये वर्ष पड़ित दिन्दायल उपाजाए कि जन्वशताब्दी का वर्ष है भारत के गरीब से गरीब व्यक्ति अंतिम छोर पर बैठे वी व्यक्ति का कल्याण कैसे हो इस विचार को केंद्र में रखते हुए उन्होंने देश को एक नया चिंतन दिया था आदेश पंडित दिन्दायल उपाजाए कि जन्वशती मना रहा है तो मैं कंडला पॉट्रस को नितीन जी को उनके विभाग को एक सुझाव देना चाहता हूँ कि क्यों न हम यह कंडला पॉट्ट है उसको दिन्दायाल पॉट्रस कंडला विजी बतरुप से उसकी प्रक्रियां करें निर्णे करें और दिन्दायाल पॉट्रस कंडला के रुपे क्योंकि गरीबों के लिए काम करना है दिन्दायाल वो गरीबों के पहचान का शब्दा है हमारे देश में जो दिन्दायालू है वो भाव अगर हमारे सामरे रहेगा तो हम निरंतर समाज के दबे कुचले शोसित पीडित वंचित उनकी जिंदगी में बढ़लाव लाने के लिए काम कर सकते हैं मैं फिर एकबार कच की धर्ति मैं मुझे फिर एक बार आप के वीच आने का सोबाय मिला आप सब इतनी बड़ी मात्रा में करके मुझे आशिरवात दिये इसके लिए मैं आभारी हूँ नितिन जी का आभारी हूँ कि इस कारकम में मुझे सरी खुने का सहबाग मिला बहुत बहुत धन्यवाद आपके उजस्वी विम्मार्ग दर्शी संबोधन के लिए रिदे तल से आपका अभार प्रकट करते हैं हम सभी भारत माता की जय जय कार